जब हम पूजा पाठ करते हैं तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण वस्तु वहाँ पर रहती है पान का पत्ता। पान के पत्ते को हिंदू धर्म में बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। पूजा पाठ में ये पत्ता बहुत महत्वपूर्ण होता है। हमारे देवी देवताओं को पान का पत्ता अक्सर चढ़ाया जाता है। इसे पान का बीड़ा भी बोला जाता है। इसको चढ़ाने से देवी देवता प्रसन्न हो जाते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हैं हमारे पदार्थ तंत्र में जो अगर देवी देवताओं को अर्पित की जाएं तो वो जल्दी प्रसन्न होते हैं। आज हम बात करेंगे कर्ज मुक्ति के लिए इस पान के पत्ते से किए गए उपाय के बारे में। हिंदू धर्म में ये मान्यता है कि ये पत्ता जो है वो हर शुभ कार्य में प्रयोग किया जाता है। किसी भी तरह के शुभ काम को जाने से पहले या पूजा पाठ करने के वक्त इसको शामिल ज़रूर किया जाता है। पान के पत्तों से कुछ ऐसे उपाय किए जाते हैं जो आपके बड़े से बड़े रुके हुए कार्य को संपन्न करने में आपकी मदद कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं कुछ ऐसे उपायों की जो आपकी कर्ज मुक्ति में आपकी मदद कर सकते हैं। कर्जा एक ऐसी वस्तु है, अगर वो किसी व्यक्ति के ऊपर चढ़ता जाता है तो फिर उतरने का नाम नहीं लेता, जिसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें इंसान को महसूस होती हैं। आज कर्ज मुक्ति की बात करेंगे और जानेंगे आप कर्जों से इस पान के पत्ते द्वारा कैसे मुक्ति पा सकते हैं और ये आपकी कैसे मदद कर सकते हैं। जब व्यक्ति बहुत से कर्जों में डूब जाता है तो वो कई व्यसनों को अपना लेता है, अपने जीवन को कई तरीके से कष्ट पहुंचाने की कोशिश करता है। तो हम नहीं चाहते कि आपके जीवन में भी ऐसा कोई कष्ट आए जिसकी वजह से आपके परिवार को उसकी परेशानी झेलनी पड़े। आज की इस वीडियो में आप ये छोटे-छोटे उपाय जानकर अपने जीवन को बेहतर बनाने की कोशिश कर सकते हैं। छोटे से उपाय हैं, बहुत ज़्यादा कुछ धन भी खर्च नहीं होगा और समस्याओं का अंत हो जाएगा। मुझे बहुत से लोगों के कमेंट आते हैं कि इन कामों को करने से क्या होगा, कार्य तो करने से बनते हैं, कर्म करना बहुत ज़रूरी है। ये मैं बिल्कुल भी नहीं कहती हूँ कि कर्म के बिना आपके कार्य संपन्न होंगे, पर साथ में अगर श्रद्धा और भक्ति भाव को जोड़ लिया जाए, साथ में उपायों के एक रास्ते को जोड़ लिया जाए, तो आपके कार्य जल्दी संपन्न होना शुरू हो जाते हैं और ऊर्जा के प्रवाह को गति मिल जाती है। तो इसलिए इन उपायों को अपनाकर देखें, श्रद्धा भाव के साथ आपके कार्य ज़रूर संपन्न होंगे। चलिए पहले उपाय की बात करते हैं। अगर आपका काम बहुत देर से अटका हुआ है, जिसकी वजह से आपको हमेशा पैसों की परेशानी बनी रहती है, धन की परेशानी बनी रहती है, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए? घर से निकलते हुए जब भी आप किसी बहुत महत्वपूर्ण कार्य के लिए जा रहे हों तो आप पान का पत्ता ले लें, इसे आप अपनी जेब में रख लें। ऐसा मान कर रखें कि अब आपका कार्य अवश्य संपन्न होगा। आप हमेशा ऐसा करना शुरू करें। एक पान का बिल्कुल साफ पत्ता लेकर आएं और उसे अपनी जेब में रखकर साथ ले जाएं, तो धीरे-धीरे आपके अटके हुए कार्य बनने लगेंगे। आपके जो भी कार्य बहुत देर से रुक-रुक कर चल रहे थे वो चलने लगेंगे, उनमें गति आ जाएगी। तो ये एक बहुत सिंपल सा उपाय है, आप इसे करना शुरू करें। अब मैं अगले उपाय की बात आपको बताने वाली हूँ जो आपको करना है और इससे आपको कर्जों से मुक्ति मिल सकती है।
ये उपाय कर्ज़ों से मुक्ति के लिए तो है ही, इसके साथ साथ समाज में आपके मान सम्मान को बढ़ाने में भी आपकी मदद करेगा। सिद्ध प्रयोग है, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से करने की कोशिश कीजिएगा। बुधवार के दिन आपने इस प्रयोग को करना है। आप एक साफ पान का पत्ता ले लें। इस पत्ते पर आपने एक फिटकरी का टुकड़ा रखना है। फिटकरी आपको आराम से मिल जाएगी, जहाँ से भी आप पान का पत्ता लेंगे वहाँ से आपको फिटकरी भी मिल जाएगी। और इसके साथ साथ आपको सिंदूर लेना है। आपने पान के पत्ते पर फिटकरी रखनी है और उसके बाद उस पर थोड़ा सिंदूर डाल दें। इसके बाद आपने प्रार्थना करनी है कि जो भी आपके कर्जे हैं वो मुक्त हो जाएं, आपके कर्ज़ों से आपका पीछा छूटे, आपके कर्ज़ों का जो संबंध है आपसे वो छूट जाए और आपके पास धन आने के मार्ग खुलने लगें। तो ये ऐसी प्रार्थना करके आप बुधवार के दिन आप इस प्रयोग को प्रारंभ करें और लगातार तीन बुधवार आपने इसे करना है। अब इस पान के पत्ते को जिस पर आपने फिटकरी रखी है और इसके साथ साथ आपने सिंदूर डाला है, इसे आप पीपल के पेड़ के नीचे लेकर पहुंच जाएं। वहां पर जाकर आपने इसको पीपल के पेड़ के नीचे दबा देना है। वहां पर थोड़ी मिट्टी होगी और इस मिट्टी को साइड पे करके आप इसको दबा दें। लगातार तीन बुधवार ऐसा करें। आप देखेंगे कि आपकी प्रतिष्ठा बढ़नी शुरू हो जाएगी, कर्जे धीरे धीरे उतरने शुरू हो जाएंगे। आप इसे तीन बार तो अवश्य करें और इसके साथ साथ अगर आपको फिर भी लाभ नहीं होता तो पाँच बार और इसके बाद अगर आपको फिर भी लाभ नहीं होता तो ग्यारह बार इस प्रयोग को करें। आपको ज़रूर इसका लाभ मिलेगा। बहुत से लोगों ने इसे अपनाया है और उनको इसका लाभ अवश्य ही मिला है। बस श्रद्धा भाव से करने की देरी है। आप लोग साथ में अपना कार्य करते रहें, जो भी काम आप कर रहे हो। देखिए, उपाय अपनी जगह कार्य करते हैं और कर्म अपनी जगह कार्य करते हैं। आप कर्मों को छोड़ नहीं सकते, उनके बिना कुछ भी संभव नहीं है। ये कर्म को गति देते हैं। उपाय जब आप करते हैं तो आप जो काम कर रहे हैं वो होने लगता है। अगर उसमें कोई बाधा है तो बाधाएं दूर होने लगती हैं। इस प्रकार से उपाय कार्य करते हैं। तो अपने मन में शंका मत लेकर आएँ और उपाय करके श्रद्धा भाव के साथ अपने घर पर लौट आएँ। इससे आपको बेहतरी मिलेगी और आपके जीवन में जो भी कष्ट हैं उनसे, परेशानियों से आपको मुक्ति मिलेगी। उपाय को अपनाकर देखें। आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।